अस्सलाम वालेकुम। तो आज एक और oppo की डिवाइस के साथ आई हूँ। जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में कहा था कि oppo ने दो डिवाइसेस लॉन्च की हैं और after a long time Pakistan में एक अच्छा कमबैक किया है। Oppo A58 और oppo a78 ये दो डिवाइसेस लॉन्च की गई हैं। तो oppo a78 को आज अनबॉक्स करना है, रिव्यू करना है, अपना ओपिनियन बताना है, लेकिन क्या जानना ज़रूरी है इसकी प्राइस। तो Oppo A78 upper mid range device है क्योंकि इसकी प्राइस है 71,999, यानी कि 72,000 की प्राइस रेंज में आपको ये फ़ोन मिल सकता है पाकिस्तानी मार्केट में। अब आप लोग कहेंगे प्राइस ज़्यादा है, स्पेक्स जाने बगैर कोई भी हम लोग डिसीजन नहीं ले सकते, ना डिसाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसके जो की पॉइंट्स हैं, जो हाईलाइट मेन पॉइंट्स हैं, वो मैं आपसे शेयर कर लूँ। 67 वॉट की इसमें fast charging है। आपको पता है कि oppo की सुपर वोक चार्जिंग टेक्नोलॉजी है, तो यहाँ पर 67 वॉट की चार्जिंग दी गई है। अल्ट्रा स्लिम और बहुत खूबसूरत डिज़ाइन आपको दिया गया है, ये oppo कहता है, तो हम आपको ज़रूर दिखाएंगे इसका डिज़ाइन कैसा है। और इसके अलावा टू फिफ्टी सिक्स जी बी इसमें आपको स्टोरेज मिलती है and sixteen G B RAM expansion का ऑप्शन है इसके अंदर। तो ये कुछ इसके की पॉइंट्स हैं और बाकी बहुत सारी डिटेल्स हैं जो कि ज़ाहिर है आपने Unboxing देखनी है, उसके लिए आपने चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। एट जी बी रैम है, two fifty six G B internal storage है, लेकिन आप सिक्सटीन जी बी यानी कि एट जी बी आपको रैम एक्सपेंशन का ऑप्शन दिया गया है eight plus eight G B के साथ। मेरे पास जो कलर आया है वो है एक्वा ग्रीन कलर का। तो स्टार्ट करते हैं Unboxing. सबसे टॉप पे हमें एक और बॉक्स मिलता है, इसमें आपको मिलते हैं कुछ पेपर वर्क, कुछ डॉक्यूमेंटेशन और सिम इजेक्ट टूल भी मौजूद है। और यहाँ पर हमें इसका बैक कवर मिलता है और इसकी क्वालिटी बड़ी अच्छी लग रही है मुझे। ओके, साइड पे कर लेते हैं इसको। और यह है smartphone Oppo A78। इसके साथ हमें एक बड़ा सा चार्जर मिलता है जो कि सुपर वुक चार्ज है oppo का। 67 वॉट का इसमें fast charging आपको मिलती है इस डिवाइस में। तो आपको बॉक्स के अंदर ही फास्ट चार्जर दिया गया है और हमें मिलती है टाइप सी की। तो डिवाइस के ऊपर एक शीट है, इसके ऊपर ऑलरेडी मेंशन है 67 watt super VOOC charging, full H D plus AMOLED display दिया गया है, eight G B plus up to eight G B extended RAM and dual stereo speakers हैं। तो यहाँ पर फीचर्स काफ़ी इंटरेस्टिंग हैं इसके अंदर क्योंकि एक AMOLED display भी दिया गया है और लुक भी आपको दिखा देते हैं इसकी लुक्स कैसी हैं। एक्वा ग्रीन कलर का है ये फ़ोन, खूबसूरत लुक्स हैं इसकी और स्लिम फ़ोन है। Ultra slim diamond matrix design दिया गया है। ये जो मैट्रिक्स आपको नज़र आ रहे हैं इसको ये डिज़ाइन का नाम दिया है कि इसमें इस तरह के कुछ कट्स बन रहे हैं, कुछ शेड नज़र आ रहे हैं जो कि बहुत कूल लग रहा है। ग्रे शेड भी दे रहा है, अगर आप लाइट्स में देखेंगे तो बहुत अच्छा शेड ये दे रहा है। डिसेंट कलर है, डिसेंट शाइन है और इसके अलावा ग्रीस नहीं है, फिंगरप्रिंट्स नहीं बनेंगे। इनोवेटिव एआई कैमरा मेंशन है, ड्यूअल कैमरा है, 50 मेगापिक्सल मेन कैमरा है एंड 2 मेगापिक्सल आपको डेप्थ कैमरा दिया गया है। Oppo की ब्रांडिंग है। डिवाइस बहुत ही लाइट वेट है और बहुत कॉम्पैक्ट साइज़ की डिवाइस है, इजीली आप इसको यूज़ कर सकते हैं।
एक हाथ में तो आराम से यूज़ होने वाली है, क्योंकि Oppo A58 device जो थी वो थोड़ी बड़ी मुझे लगी और वो दो हाथों में ज़रा ज़्यादा कंफर्टेबल थे अगर आप यूज़ कर रहे हैं या गेमिंग करें, लेकिन इसको ईजी है पकड़ना और होल्ड करना। राइट साइड में मिलता है पावर बटन, वॉल्यूम रॉकर्स, क्योंकि फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं है राइट साइड पे। इसमें AMOLED Display है तो अंदर डिस्प्ले होगा। बॉटम पे speaker, type C port, audio jack और इसके अलावा यहाँ पर आपको स्टीरियो स्पीकर दिए गए हैं, यानी कि इसकी ऑडियो बहुत अच्छी होगी। और लेफ्ट साइड पे मिलती है सिम स्लॉट, तो डिवाइस को ऑन कर लिया है और अब इसके डिस्प्ले की तरफ बात करते हैं। लेफ्ट साइड पे कॉर्नर पे बिल्कुल दिया गया है इसका पंच होल, जो कि बहुत अरसे बाद मैंने देखा है साइड पे। आजकल आपको पता है मिडल में दिया जा रहा है पंच होल, तो ये काफ़ी खूबसूरत लग रहा है ये डिस्प्ले। फुल एच डी प्लस की रेजोल्यूशन है, 6.4 इंच का ये डिस्प्ले है, एक एमोलेड स्क्रीन दी गई है, 90 हर्ट्ज़ का हाई रिफ्रेश रेट दिया गया है, 180 हर्ट्ज़ का पीक टच सैम्पलिंग रेट दिया गया है और 600 निट की मैक्सिमम ब्राइटनेस दी गई है। डिस्प्ले नो डाउट इसका कमाल होगा, क्योंकि यहाँ पर आपको एक एमोलेड स्क्रीन भी दी गई है, हाई रिफ्रेश रेट भी दिया गया है, ब्राइटनेस भी बहुत अच्छी दी गई है। सिक्स एट सिक्स हंड्रेड निट की मैक्सिमम ब्राइटनेस अगर आप करते हैं तो अच्छा खासा ये ब्राइट डिस्प्ले हो जाता है। तो आपको ट्रू कलर्स मिलेंगे, अच्छा कंट्रास्ट मिलेगा, ब्राइट कलर्स मिलेंगे। जो भी आप सोशल मीडिया करते हैं स्पेशली उस पर कलर्स या कोई वीडियो देख रहे हैं, मूवी देख रहे हैं या अगर आप गेमिंग वगैरह करते हैं तो भी डिस्प्ले की परफॉर्मेंस आपको बहुत अच्छी मिलेगी। क्योंकि यहाँ पर मैं एक चीज़ नोट कर रही हूँ कि यहाँ पर बहुत स्मूथ परफॉर्मेंस है डिस्प्ले की और टच भी बहुत अच्छा है, क्योंकि इसमें टच सैम्पलिंग रेट भी आपको 180 hertz peak touch sampling rate दिया गया है। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट मैं देख रही हूँ इसके डिस्प्ले में। मल्टीटास्किंग बहुत ज़्यादा हो गई है हमारी, तो इसके लिए हाई रिफ्रेश रेट होना एक अच्छा डिस्प्ले ज़रूर चाहिए। कैमरा डिपार्टमेंट की बात की जाए, 50 मेगापिक्सल एआई मेन कैमरा है, इसके अंदर डुअल कैमरा है, 2 मेगापिक्सल के डेप्थ सेंसर है। तो कैमरा में एक चीज़ मैंने नोट की, a58 में बहुत अच्छे रिजल्ट मुझे मिले थे, स्पेशली पोर्ट्रेट में पिक्चर्स बड़ी अच्छी ली थी इसने, और अगर आप उसको जूम करते हैं तो डिटेलिंग बिल्कुल मिस नहीं हो रही थी। oppo 78 में भी मैंने मज़ीद इंप्रूवमेंट देखी। कैमरा लिहाज से मुझे बड़ा अच्छा लगा ये फ़ोन। आजकल वैसे बिल्कुल धूप नहीं है लाहौर में, लेकिन पिक्चर्स जो हैं वो फिर भी बहुत अच्छी आ रही हैं। इवन सनलाइट पे ज़रा ज़्यादा ब्राइट एक अच्छी पिक्चर आती है, ज़्यादा डिटेलिंग हम देख सकते हैं। आजकल आपको पता है सब थोड़ा सा डल डल मौसम है, धूप भी नहीं है, तो पिक्चर्स की वो उस तरह की हमें जो ओरिजिनल पिक्चर है वो नहीं, कैमरा इंसाफ नहीं कर रहा, सीधी सी बात है मौसम के साथ। तो यहाँ पर पिक्चर की क्वालिटी मुझे अच्छी लगी, रिज़ल्ट अच्छे मिले, डिटेलिंग काफ़ी हद तक बेहतर मुझे लगी। 2 मेगापिक्सल का जो डेप्थ कैमरा है उसकी भी परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी हद तक बेहतर लगी, लेकिन यहाँ पर भी oppo a78 में 8 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा दिया गया है। ये 8 मेगापिक्सल क्यों दिया गया है अच्छा, अब सॉरी, ये क्लिप जैसे मैंने अभी प्ले किया, मैंने इसका वॉल्यूम बिल्कुल फुल कर दिया तो 300% इसका वॉल्यूम जा रहा है। इसीलिए यहाँ पर आप काफ़ी ज़्यादा oppo A58 में 200 जा रहा था, इसमें 300 जा रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है volume. Very nice, very nice. तो oppo a78 के बारे में मेरी क्या राय है, आ, मुझे ये फ़ोन बहुत स्टाइलिश लगा, आ, मुझे काफ़ी ज़्यादा इजी टू होल्ड, कैरी करना बहुत इजी है इसको, और एक स्टाइलिश स्मार्टफोन के साथ साथ इसकी परफॉर्मेंस भी मुझे बेहतर लगी और बेहतर हो सकती थी या और बेहतर होनी चाहिए थी, लेकिन ओवरऑल डिवाइस की लुक्स बहुत अच्छी हैं, डिस्प्ले कमाल है, कैमरा के रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं, बैटरी साइड पे बहुत अच्छा है, लेकिन मैं कहती हूँ प्रोसेसर और फ्रंट कैमरा पे थोड़ा काम होना चाहिए था। वेल, ये था oppo a78 और प्राइस इसकी है 72,000। तो अगर आपका ये बजट है तो आप इसको कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन आपने अच्छी तरह इसको पहले देख लेना है, यूज़ कर लेना है, तब आपने अपने पैसे लगाने हैं। वेल, जाने से पहले क्या करना है, आपने चैनल को करना है सब्सक्राइब। कीप वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।